संयुक्त राष्ट्र ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा है कि 2005-6 से लेकर 2019-20 तक 15 वर्षों के दौरान भारत में 41 करोड़ से ज़्यादा लोग मल्टीडायमेंशनल गरीबी से बाहर निकले। रिपोर्ट में कहा गया है कि 2005-6 तक भारत में 55.1 फीसद लोग गरीब थे और 2019 से 21 में ये आंकड़ा घटकर 16.4 फीसद रह गया है। सर, इस आंकड़े में कोविड का पूरा असर शामिल है या अभी नहीं?
नहीं, इस आंकड़े में कोविड का पूरा असर शामिल नहीं है। और भारत में गरीबी को लेकर हमारे पास दो आंकड़े अब हैं। एक आंकड़ा, एक रिपोर्ट भारत में अभी एक हफ्ते पहले आई थी जब रिजर्व वर्ल्ड बैंक ने अपनी इनकम इक्वलिटी और पॉवर्टी रिपोर्ट में बताया था कि भारत में कोविड के दौरान करीब पाँच दशमलव छः करोड़ लोग गहरी गरीबी में धंस गए। और ये भी कहा था उस रिपोर्ट में विश्व बैंक ने कि दुनिया में जो सात करोड़ लोग कोविड के कारण गरीबी से प्रभावित हुए उनमें बड़ी हिस्सा, बड़ा, बड़ी संख्या भारत के लोगों की है। यूएनडीपी की मल्टीडायमेंशनल पॉवर्टी की रिपोर्ट पॉवर्टी को नापने का या गरीबी को नापने का एक नया फार्मूला है जो पिछले दस एक सालों में दुनिया में अप्लाई किया गया। इसमें केवल वही गरीबी नहीं है जो कुपोषण या पोषण के आधार पर नापी जाती है, यानी भोजन के आधार पर। इसमें तमाम सामाजिक सेवाओं को जो एक्सेस है, हेल्थ की, एजुकेशन की और बहुत सारी और भी पैमाने हैं जिनके आधार पर इस गरीबी का आकलन किया जाता है। यह आंकड़ा हमें 2015 से 2019-20 तक का है। अपनी इस रिपोर्ट में आ, बड़े स्पष्ट रूप से यूएनडीपी ने लिखा है कि जो कोविड का असर था भारत की आबादी के ऊपर उसका आकलन नहीं किया जा सका, क्योंकि इस रिपोर्ट के अधिकतम आंकड़े करीब इकहत्तर से पचहत्तर फीसदी आंकड़े कोविड आने से पहले जुटा लिए गए थे। तो यानी अगर हमें माने कि कोविड आने से पहले भारत में गरीबी में, में या मल्टीडायमेंशनल पॉवर्टी में कमी आ रही थी तो उस प्रक्रिया को बुरी तरह कोविड ने प्रभावित किया है। तो अगर आप दो रिपोर्ट्स एक साथ रखकर देखें, इस रिपोर्ट के हिसाब से भारत की मल्टीडायमेंशनल बहुआयामी पॉवर्टी में कमी आती है, लेकिन उसके बाद विश्व बैंक की रिपोर्ट बता रही है कि पिछले दो सालों में भारत में गरीबी की व्याधि और ज़्यादा बढ़ी है। रिपोर्ट ये भी मान रही मान रही है कि आबादी के कुल प्रतिशत के हिसाब से, से भारत में अभी भी दुनिया में सबसे बड़ी पॉपुलेशन गरीबी की चपेट में है।